दूसरे टी ट्वेंटी में भारत टीम का धमाका, शानदार अंदाज में जीता भारत। दूसरा टी ट्वेंटी मैच में भारत के नाम पर रहा। न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर भारतीय टीम के सामने 133 रनों का लक्ष्य रखा, लेकिन भारतीय टीम ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की और इस लक्ष्य को आसानी से पार कर लिया। शुरुआती झटके तो टीम इंडिया को जल्दी लग गए थे, जब विराट कोहली और रोहित शर्मा आउट होकर पवेलियन पहुँच गए थे, लेकिन उसके बाद टीम इंडिया के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर और केएल राहुल ने धमाकेदार बल्लेबाजी की और न्यूजीलैंड के हर गेंदबाज की बखियाँ उखाड़ कर रख दी और भारतीय टीम ने 20 ओवर से पहले ही 133 रनों का लक्ष्य हासिल कर लिया। इससे पहले टॉस जीता न्यूजीलैंड ने बल्लेबाजी चुनी। लग रहा था कि आज न्यूजीलैंड की टीम धमाकेदार अंदाज में खेलेगी। शुरुआत की अच्छी रही, 48 रन तक कोई भी विकेट नहीं गिरा, लेकिन उसके बाद भारतीय टीम के गेंदबाजों ने चकमा देना शुरू कर दिया। आज सबसे ज़्यादा तारीफ करनी होगी रविंद्र जडेजा की, जिन्होंने चार ओवर की गेंदबाजी की, 18 रन दिए और दो बल्लेबाजों को चलता कर दिया। और जसप्रीत बुमराह, शार्दुल ठाकुर ने भी अच्छी गेंद की, जिसके चलते न्यूजीलैंड 132 रन ही बना पाया और उसके लक्ष्य का पीछा करते हुए टीम इंडिया ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए 133 रनों का टारगेट जल्द ही पूरा कर लिया और न्यूजीलैंड को 7 विकेट से मात दी।